आज का केक बनेगा bakery से कई गुना बेहतर, बहुत ही सॉफ्ट, मज़ेदार और फ्लेवरफुल। इतना मज़े का केक आप घर पे बनाएंगे तो bakery से कभी भी नहीं लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome करती हूँ आपका अपने चैनल पर। और आज हम बिना oven के bakery से भी बेहतर Black Forest Cake बनाने की बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बोल में 55 ग्राम मैदा लिया है और इसमें 5 ग्राम कोको पाउडर ऐड किया है। अगर आप कप्स में लेना चाहते हैं तो आधा कप मैदा लें, उसमें से 2 टेबल स्पून मैदा निकाल दें और 1 table spoon cocoa powder add कर दें। साथ ही इसमें हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर का भी ऐड कर दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। वैसे तो स्पंज केक में बेकिंग पाउडर की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अगर कोको पाउडर डाल रहे हो तो बेकिंग पाउडर डाल लेना चाहिए, उससे रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैंने यहाँ पे एक 5 इंच का पैन लिया है। इस तरह के हाइट वाले पैन्स इजीली बाज़ार में मिल जाते हैं, जहाँ से बर्फ़ वाले बोल मिलते हैं उनके पास इस तरह के पैन्स भी होते हैं। पैन को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लें और स्पंज केक के लिए साइड्स को ग्रीस करना इतना ज़रूरी नहीं होता, बस बॉटम को ग्रीस कर लें तो भी काफ़ी है। अब इसमें एक बटर पेपर का पीस कट करके लगा देंगे और फिर इसको भी ग्रीस कर लेंगे। ये सारी तैयारी हमने केक का बैटर बनाने से पहले ही कर लेनी है, इस तरह हमें बाद में वेट नहीं करना पड़ेगा और बैटर ख़राब नहीं होगा। केक मैं बना रही हूँ विदाउट oven, तो मैंने एक पतीले को भी स्टैंड रख के प्री हीट होने के लिए रख दिया है और फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। अब एक बोल में 2 अंडे ले लेंगे। अंडे रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए, फ्रिज से निकाल के डायरेक्ट यूज़ ना कीजिएगा। एक इलेक्ट्रिक बीटर लेंगे और अंडों को बीट करना स्टार्ट कर देंगे। एक मिनट में ही अंडे फूलना स्टार्ट हो जाएंगे और इन पे इस तरह झाग बन जाएगी जैसे साबुन की झाग होती है। तो बस अब इनको बीट करना बंद कर देंगे। और यहाँ पे मैंने चीनी ले ली है 60 ग्राम्स, ये पिसी हुई चीनी है। अगर आप कप्स में लेना चाहते हैं तो ये तकरीबन 1/3 कप और 1 टेबल स्पून के बराबर होगी। सारी चीनी एक साथ नहीं डालेंगे, बल्कि इसको 2 से 3 हिस्सों में डालेंगे। पहले थोड़ी सी चीनी डालें, उसको अच्छी तरह से बीट कर लें। जब वो मिक्स हो जाए तो और चीनी डाल दें। और जब सारी चीनी इसमें डाल दें तो फिर आपने घड़ी को देख के 4 से 5 मिनट के लिए इसको अच्छी तरह से हाई स्पीड पे बीट करना है। इसको इतना बीट करेंगे कि अंडों का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो जाए, उनका कलर बहुत पेल सा हो जाए और वो बहुत ज़्यादा थिक और क्रीमी हो जाए। इनके रेडी होने की निशानी ये है कि जब आप बीटर के ब्लेड्स को ऊपर उठा के बैटर वापस इसमें डालेंगे तो वो फ़ौरन से बाकी के बैटर में मिक्स नहीं होगा, बल्कि थोड़ी देर ऊपर ठहरा रहेगा। बस जब ये स्टेज आ जाए तो अंडों को बीट करना बंद कर दें और इसमें 1/4 टी स्पून वनीला एसेंस डाल दें। अब बस इसको 10 से 15 सेकंड के लिए बीट करना है ताकि वनीला एसेंस इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए।
और अब मैं इसमें डालूंगी टू टेबल स्पून्स के बराबर ऑयल। ऑयल डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहें तो ना डालें। बस अगर डाल देंगे तो स्पंज थोड़ा सा सॉफ्ट बनेगा। ऑयल डाल के भी बस दस से पंद्रह सेकंड के लिए बीट करेंगे और फिर बीटर को हटा देंगे, उसका काम ख़त्म हो गया है। एक छलनी लेंगे और जो मैदे और कोको पाउडर वाला मिक्सचर हमने पहले बना के रखा था वो छलनी में डाल देंगे। ये ड्राई मिक्सचर भी हमने सारा एक साथ नहीं डालना, बल्कि इसको दो से तीन दफ़ा में अंडों में ऐड करेंगे। पहले थोड़ा सा मिक्सचर ऐड करेंगे, उसको बहुत हल्के हाथों से फोल्ड कर लेंगे। आप चाहें तो मेरी तरह विस्क का यूज़ कर सकते हैं, वरना स्पैचुला भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ओवर मिक्सिंग बिल्कुल नहीं करनी, बस इतना मिक्स करना है कि मैदा नज़र आना बंद हो जाए। बाकी का ड्राई मिक्सचर भी इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको मेरी अब तक की वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी मज़े मज़े की वीडियोस देखने को मिलती रहें। मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को तीन दफ़ा में मिक्स किया है। इसका फ़ायदा ये होता है कि अंडों में जो हमने एयर इनकॉर्पोरेट की थी वो सारी निकल नहीं जाएगी, ज़ाया नहीं होगी। और फोल्डिंग वाला काम बिल्कुल हल्के हाथ से करना है, ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करना। जब ड्राई मैदा नज़र आना बिल्कुल बंद हो जाएगा तो एक स्पैचुला की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे। और बस जी हमारा केक का बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है, इसको पैन में निकाल लेंगे। पैन हमने पहले से ही तैयार करके रख लिया था, तो बस सारा बैटर इस पैन में डाल देंगे। अगर आपके पास फाइव इंच का पैन ना हो तो आप सिक्स इंच का पैन भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे थोड़ी सी हाइट चाहिए थी इसलिए मैंने फाइव इंच का पैन यूज़ किया है। पैन को अच्छी तरह से दो तीन दफ़ा काउंटर पे टैप कर लें ताकि एक्स्ट्रा बड़े बड़े एयर बबल्स निकल जाएं। अब इतनी देर में हमारा पतीला भी प्री हीट हो गया है, तो उसका ढक्कन उठाएंगे, पैन को इसमें रखेंगे और फ़ौरन से ढक्कन बंद कर देंगे। और फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम लो कर दिया है। और अगर आप अवन में बना रहे हैं तो 170 या 160 डिग्रीज़ पे बेक कीजिएगा। स्पंज केक को बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे बेक नहीं किया जाता। केक को बेक होते हुए तकरीबन 35 मिनट्स हो गए हैं और अब मैं इसको एक स्क्यूअर से चेक कर रही हूँ और ये बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको पतीले से निकाल लेंगे और काउंटर पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और जितनी देर में केक ठंडा होगा इसकी फिलिंग रेडी कर लेंगे और बाकी की तैयारी भी कर लेंगे। फिलिंग के लिए मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है और उसमें मैं आधा किलो फ्रोज़न cherries डाल रही हूँ। cherries के बीज निकाल के उनको फ्रीज़ करने का तरीका मैं पहले आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आपको फ्रेश ना मिले तो आप टिन वाली cherries भी यूज़ कर सकते हैं। cherries में मैं ऐड कर दूँगी हाफ़ कप चीनी। आधा किलो cherries में हाफ़ कप चीनी काफ़ी रहती है। चीनी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर आप चाहें तो इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही बगैर फ्लेम ऑन किए छोड़ दें तो ये अपना पानी रिलीज़ कर देंगे और चीनी हल हो जाएगी।
उसके बाद आप इनको पका लें, लेकिन अगर आपको मेरी तरह जल्दी है तो आप इसमें वन टेबल स्पून पानी का ऐड कर दें और साथ ही दम वाली आंच भी जला दें। तो मैंने इसमें वन टेबल स्पून पानी ऐड कर दिया है और फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखा है। इसको मैं मुसलसल मिक्स करती रहूँगी। जैसे जैसे cherries defrost होती रहेंगी वो अपना पानी रिलीज़ करती रहेंगी और चीनी हल होती जाएगी। जी तो चीनी बिल्कुल हल हो गई है और चेरीज़ ने अपना पानी भी रिलीज़ कर दिया है। अब मैं इसको कवर कर दूँगी। लो फ्लेम पे कवर करके इसको पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे तो cherries बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगी और उनका सिरप भी थिक हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि cherries बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं और उनका सिरप भी थिक हो गया है। अब यहाँ पे मैं फ्लेम ऑफ कर दूँगी। Cherries को हम फिलिंग के लिए यूज़ करेंगे और जो इसका सिरप है इसको हम केक को सोक करने के लिए यूज़ करेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैं cherries को और सिरप को अलग कर लूँगी। आधा किलो cherries से इस तरह के दो केक्स बहुत ईजीली बन जाएंगे। आप चाहें तो ये फिलिंग हाफ़ क्वांटिटी में यानी कि एक पाव चेरी से भी बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो ये बाकी की हाफ़ फिलिंग को आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं और बाद में केक बना सकते हैं। जो सिरप है वो काफ़ी ज़्यादा थिक है तो उसमें मैं आधे से पौना कप पानी का ऐड कर रही हूँ। इस तरह ये थोड़ा पतला हो जाएगा और इसको हम केक को सोक करने के लिए यूज़ करेंगे। दूसरी तरफ हमारा केक बिल्कुल ठंडा हो चुका है तो उसको डीमोल्ड कर लेते हैं। पहले किसी नाइफ़ की मदद से इसकी साइड्स को लूज़ कर लेंगे और फिर इसको किसी प्लेट पे निकाल लेंगे। इसकी बॉटम में हमने बटर पेपर लगाया था इसलिए ये बहुत ज़्यादा इजीली बाहर आ जाएगा। बटर पेपर को रिमूव कर दें और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी केक बना है। हाइट भी इसकी बहुत अच्छी आई है, देखने में ही बहुत मज़ेदार सा लग रहा है। ये वन पाउंड के बेसिक चॉकलेट स्पंज की रेसिपी है, लेकिन हम इसमें cherries की फिलिंग भी यूज़ कर रहे हैं तो हमारा केक तकरीबन डेढ़ पाउंड का बनेगा। Black Forest Cake की साइड्स पे हमेशा क्रश चॉकलेट लगाई जाती है, तो उसके लिए मैंने चॉकलेट का एक पीस क्लिंग रैप में रैप करके फ्रिज में रख दिया था, क्योंकि आजकल गर्मी है तो रूम टेम्परेचर पे चॉकलेट को क्रश नहीं कर सकते, इसलिए मैंने पहले चॉकलेट को फ्रिज में रख दिया ताकि ये हार्ड हो जाए। अब हम इसको क्रश कर लेंगे। जिस साइड से मैंने चॉकलेट को पकड़ना है वो साइड मैंने प्लास्टिक रैप से कवर कर दी है, इस तरह मेरे हाथों पे चॉकलेट नहीं लगेगी। अब मैं एक पीलर की मदद से इस चॉकलेट के बिल्कुल छोटे-छोटे से पीसेस कर लूँगी। आप छुरी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन पीलर से ये काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। सारी चॉकलेट को इस तरह क्रश करके इसको फ्रिज में रख देंगे ताकि ये गर्मी से मेल्ट ना हो, और उतनी देर में हम क्रीम विप कर लेते हैं। और यहाँ पे मैंने एक कप से थोड़ी कम व्हिपिंग क्रीम ली है, ये बिल्कुल ठंडी है और इसमें थोड़े से आइस क्रिस्टल्स भी हैं। आजकल गर्मियाँ हैं तो क्रीम को बिल्कुल मेल्ट नहीं करना, उसमें थोड़े से आइस क्रिस्टल्स होने चाहिए। इसको मैंने बीट करना स्टार्ट कर दिया है और इसको तीन से चार मिनट के लिए बीट करेंगे यहाँ तक कि इसमें स्टिफ पीक्स बनना स्टार्ट हो जाएं। तब तक बीट करेंगे जब तक क्रीम बिल्कुल थिक नहीं हो जाती। और इसके बीट होने की निशानी ये है कि जब आप बोल को उठा के उल्टा करेंगे तो क्रीम नीचे नहीं गिरेगी।
जी तो हमारी क्रीम भी रेडी हो गई है। अब हम केक को असेंबल कर लेते हैं। केक को मैंने एक नाइफ़ की मदद से तीन हिस्सों में कट कर लिया है। अगर आप छः इंच का पैन यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको दो हिस्सों में कट कीजिएगा। ये देखें केक काफ़ी स्पंजी बना है और इसकी लेयर्स भी थिक ही हैं। अब एक केक बोर्ड पे थोड़ी सी क्रीम लगा देंगे और उसके ऊपर पहली लेयर रख देंगे। चेरी वाला सिरप मैंने सोकिंग बॉटल में निकाल लिया है। केक को अच्छी तरह से सोक कर लेंगे और उसके ऊपर क्रीम की एक लेयर लगा देंगे। स्पैचुला से अच्छी तरह फैला देंगे और अब इस पर चेरीज़ वाली फिलिंग डाल देंगे। थोड़ी सी क्रीम ऊपर भी लगाएंगे ताकि ऊपर वाला केक अच्छे से स्टिक हो जाए। अब मैंने इस पर केक की दूसरी लेयर रख दी है। इसको अच्छी तरह से लेवल कर लेंगे। इसको भी बहुत अच्छी तरह से सोक कर लेंगे। फिर इस पर क्रीम लगाएंगे। क्रीम को अच्छी तरह से फैला देंगे और फिर फिलिंग लगा देंगे। फिर से थोड़ी क्रीम लगा के उस पर केक की थर्ड और फाइनल लेयर रख देंगे और इसको भी अच्छे से सोक कर लेंगे। अब जो साइड्स पे एक्स्ट्रा क्रीम है पहले मैं उसको लेवल कर लूँगी। इस तरह केक क्रम कोट भी हो जाएगा और उसके बाद मैं केक की टॉप पे भी क्रीम लगा दूँगी। आप चाहें तो क्रम कोटिंग के बाद इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इस पर डायरेक्ट ही क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। टॉप पे क्रीम लगाने के बाद मैं साइड्स पे भी थोड़ी एक्स्ट्रा क्रीम लगा रही हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं लगाऊंगी। केक की साइड्स को और टॉप को स्मूथ कर लेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा नीटनेस की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा डिज़ाइन ऐसा है कि ये सब कुछ छुप जाएगा। बाकी की क्रीम मैंने एक पाइपिंग बैग में निकाल ली और उस पर एम वन नोज़ल लगा के इस तरह ड्रॉप्स बना लिए। इसके सेंटर में आप क्रश की हुई चॉकलेट भी डाल सकते हैं और cherries की फिलिंग भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास रेड वाली cherries हों तो ये जो क्रीम के फ्लावर्स हमने बनाए हैं इनके ऊपर एक एक चेरी भी रख सकते हैं। केक की साइड पे अच्छे से क्रश की हुई चॉकलेट लगा देंगे। स्पैचुला की मदद से उसको थोड़ा प्रेस करेंगे ताकि वो अच्छी तरह क्रीम से लग जाए और फिर एक्स्ट्रा चॉकलेट को रिमूव कर लेंगे। केक को सर्व करने से पहले बहुत अच्छी तरह से एक से दो घंटे के लिए ठंडा कर लें। जितना ठंडा होगा उतना ही मज़े का लगेगा। हमारा बहुत ही मज़ेदार सा Black Forest Cake रेडी है। इसका वेट तकरीबन डेढ़ पाउंड के करीब है। अगर आपने दो पाउंड केक बनाना हो तो आप तीन अंडों का स्पंज यूज़ कीजिएगा और उसको सिक्स इंच या सेवन इंच के पैन में बेक कर लीजिएगा। बहुत ही सॉफ्ट, मॉइस्ट और मज़े का केक है और इसमें जो cherries की फिलिंग है वो भी बहुत मज़े की है। उसको आप cheesecake के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ब्रेड पे लगा के ऐसे भी खा सकते हैं। I hope कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट में फ़ीडबैक भी दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कर लें। अल्लाह ताला हम सबके दस्तरखान सजाए रखे, आमीन। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।